हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Mahesh Gurjar, programming, web development, mobile application development and game programming trainer. चलिए ये सेशन में समझते हैं scan and display multiple strings. तो मल्टीपल strings के लिए हम क्या कर सकते हैं, कैरेक्टर S1 ऑफ 100, ये एक स्ट्रिंग, फिर सेकंड स्ट्रिंग के लिए S2 ऑफ 100, वैसे up to up to up to up to S10 of 100। मतलब ये 10 strings वेरिएबल हमने डिक्लेयर किए। इसके जगह पे हम टू डायमेंशनल एरे से ये काम बहुत ही इजी कर सकते हैं। S ऑफ 10 मतलब ये 10 स्ट्रिंग और दसों स्ट्रिंग के अंदर जो लिमिट रखनी है वो 100 100 कैरेक्टर्स की रखनी है। ठीक है, तो यहाँ पे क्या है, सेपरेट सेपरेट स्ट्रिंग है। यहाँ पे टू डायमेंशनल के थ्रू एक ही वेरिएबल के अंदर हमने 10 स्ट्रिंग को सेट कर लिया। तो दोनों में डिफरेंस क्या है वो समझना है। मानो पहले ये लेते हैं कैरेक्टर एस ऑफ 100, तो यहाँ पे ये एक एरे क्रिएट होगा 0 1 2 3 4 अप टू अप टू 99, और ये लास्ट एलिमेंट के अंदर स्पेशल कैरेक्टर होगा नल। तो ये क्या है, ये पूरा जो है उसको हम बोलते हैं एस। तो सिर्फ एस जो है वो पूरी स्ट्रिंग है, ठीक है, सिर्फ एस जो है वो पूरी स्ट्रिंग है। और यहां पे फर्स्ट कैरेक्टर अगर यूज करना है तो S of zero, S of zero का मतलब क्या होता है, फर्स्ट कैरेक्टर। समझना बराबर, ये एस ऑफ जीरो जो है वो फर्स्ट कैरेक्टर है और ये पूरा जो मेमोरी है वो एस है, एस जो है वो स्ट्रिंग है। ठीक है, यही चीज अब हम टू डायमेंशनल एरे में समझते हैं। यहां पे हम समझने के लिए लेते हैं एस थ्री, ठीक है, तीन स्ट्रिंग और तीनों स्ट्रिंग के अंदर हंड्रेड हंड्रेड, मतलब total hundred multiplied by three, three hundred memory consume हो गई। तो मानो कि ये पूरा एक एरे की मेमोरी है, तीन पार्ट कर देते हैं, 0 1 एंड 2। इसके अंदर यहाँ पे 0 1 2 3 अप टू अप टू 99, फिर यहाँ पे भी 0 1 2 3 अप टू अप टू 99, और यहाँ पे भी 0 1 2 3 अप टू अप टू 99। ठीक है, चलो यहाँ से मैं ये पार्ट ऐसे पार्ट देता हूँ, 0 फिर ये 1, तो ये जो है वो 0 है, ये 1 है, ये 2 है, और 0 के अंदर फिर से 0 1 2 3 अप टू अप टू 99, यहाँ पे भी 0 1 2 3 अप टू अप टू 99, 0 1 2 3 अप टू अप टू 99। तो इसके अंदर देखो ये पूरा 0 नंबर का जो पार्ट है वो पूरी एक स्ट्रिंग है।
ये वन नंबर का जो पूरा पार्ट है वो एक सेकंड स्ट्रिंग है और टू नंबर का जो पार्ट है वो थर्ड स्ट्रिंग है। तो यहाँ पे यहाँ पे ये पूरी जो स्ट्रिंग है वो क्या होगा, एस ऑफ जीरो। तो ये एस ऑफ जीरो है वो स्ट्रिंग है, ठीक है। और यहाँ पे क्या है, ये एक सिंगल स्ट्रिंग है, इसका मतलब एस, एस जो है वो स्ट्रिंग है। यहाँ पे क्या है, एस ऑफ टेन मतलब एस ऑफ जीरो एक स्ट्रिंग है, एस ऑफ वन स्ट्रिंग है, तो ये एस ऑफ जीरो स्ट्रिंग है। और ये फर्स्ट कैरेक्टर जो है वो क्या होगा, एस ऑफ जीरो और उसके अंदर जीरो, ये होगा फर्स्ट कैरेक्टर। तो ये समझना है कंसेप्ट वाइज, ठीक है। तो ये कंसेप्ट के हिसाब से हम क्या करेंगे, ये प्रोग्राम क्रिएट करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम डिक्लेयर कर देते हैं कैरेक्टर एस ऑफ टेन और उसके अंदर हंड्रेड। लूप चलाने के लिए इंटीजर आई, फिर लूप के अंदर स्कैन करते हैं for I is equal to zero, zero से लेके आई लेस देन और इक्वल टू नाइन। दस स्ट्रिंग को स्कैन करना है, मतलब जीरो से लेके नाइन तक। And then I plus plus, printf flush all and get S. अभी यहां पे देखो, यहां पे सिर्फ एस स्ट्रिंग नहीं है, ठीक है, सिंगल डायमेंशनल था तो सिर्फ एस स्ट्रिंग था। यहां पे क्या है, यहां पे एस ऑफ जीरो स्ट्रिंग है, एस ऑफ वन स्ट्रिंग है, एस ऑफ टू स्ट्रिंग है। तो यहां पे क्या करेंगे हम, एस ऑफ आई, मतलब ये first string, next time second string, next time third string, ऐसे करके पूरा स्ट्रिंग स्कैन हो जाएगा। उसके बाद डिस्प्ले भी इस तरीके से करेंगे हम, फिर से for I is equal to zero, I less than और equal to nine, I plus plus, printf percentage S, new line, comma, यहाँ पे सिर्फ एस नहीं, एस ऑफ आई, एंड ये लूप खत्म। तो बहुत ही सिंपल है। तो चलिए फ्रेंड्स, ये प्रोग्राम का प्रैक्टिकल कर लेते हैं। Start file dos shell mount D D drive exit new scan multiple strings and display has include stdio.h main function curly bracket start stop clear screen get ch save d drive courses c plus plus को हटा देंगे and str24। चलो मल्टीपल स्ट्रिंग के लिए हम टू डायमेंशनल एरे लेंगे, तो s1 ऑफ पांच स्ट्रिंग और पांचों पांच स्ट्रिंग के अंदर हंड्रेड हंड्रेड कैरेक्टर की लिमिटेशन। अब पहले क्या था हमारे पास, पहले s1 ऑफ हंड्रेड ऐसा था, तो इसका मतलब क्या था, s1 is equal to string था। अभी क्या है, s1 ऑफ फाइव और हंड्रेड, तो इसका मतलब क्या होगा, s1 ऑफ जीरो एक स्ट्रिंग है, फिर वन एक स्ट्रिंग है, टू एक स्ट्रिंग है। तो इस तरीके से हमें स्कैन करना पड़ेगा और डिस्प्ले भी इस तरीके से करना पड़ेगा। तो इंटीजर आई लूप चलाने के लिए for I is equal to zero से लेके i less than और इक्वल टू फोर तक जाएंगे, i plus plus, printf enter string flush all और गेट एस। गेट एस के अंदर अभी तक हम ये कर रहे थे एस वन, क्योंकि एस वन एक सिंगल स्ट्रिंग थी, इसमें मल्टीपल स्ट्रिंग है। एस वन ऑफ जीरो एक स्ट्रिंग है, वन एक स्ट्रिंग है, टू एक स्ट्रिंग है, तो यहाँ पे क्या करेंगे एस वन ऑफ आई, ठीक है। उसके बाद फिर से हमें क्या करना है, पांचों स्ट्रिंग को डिस्प्ले करना है। तो पांचों स्ट्रिंग को डिस्प्ले करने के लिए फिर से लूप चलाएंगे, i is equal to zero, i less than और equal to four, i plus plus, printf percentage s, new line, comma करके S one of I, save, control F nine, यहाँ पे एक स्ट्रिंग, ये सेकंड स्ट्रिंग, कृणाल, केतन, हिरेन। तो पांच स्ट्रिंग Scan करी और पांचों पांच स्ट्रिंग को हमने डिस्प्ले किया। सिंपल। तो फ्रेंड्स ये प्रोग्राम का प्रैक्टिकल कर लीजिए, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन।